इसको आज़ादी के अमृत महोत्सव के रूप में भारत सरकार द्वारा मनाया जा रहा है। दिनांक तेरह से पंद्रह अगस्त तक हर घर में तिरंगा लहराने का हमारा प्रयास रहेगा। जी हाँ, हमारे बॉर्डर में जो गांव हैं, जितने भी घर हैं, हमने उनका हिसाब किताब लिया है। लगभग तीन हज़ार सात सौ घर हमारे बॉर्डर में हैं।
सर, जो युवा हैं सर, युवाओं के लिए जो नशे की तरफ अग्रसित हो रहे हैं या जो युवा एकदम से मोटिवेट नहीं हो पा रहे हैं, उनके लिए कुछ खास प्लानिंग?
तो हम कोशिश कर रहे हैं कि हर घर में दिनांक तेरह से पंद्रह को तिरंगा लहराए। इसमें गांव वालों को हम रैलियों के माध्यम से प्रेरित कर रहे हैं। नशे का कारोबार हमारे सुदूरवर्ती गांव तक पहुंच गया है, जो कि पहले ऐसा नहीं था। तो हम भी युवाओं को नशे से दूर रहने के लिए प्रेरित करते हैं।
नमस्कार, आप देख रहे हो the public matter, मैं हूं आपके साथ जीवन बिष्ट। सच वही जो हमने कहा। आज हमारे बीच में खास मेहमान हैं champawat में एसएसबी पंचमी वाहिनी के कमांडेंट प्रमोद देवरानी जी आज हमारे साथ बने हुए हैं। सर नमस्कार, हमारे चैनल बहुत बहुत स्वागत है सर आपका।
नमस्कार।
सर, आज़ादी का महोत्सव बड़े धूमधाम से मनाया जा रहा है सर।
इसको आज़ादी के अमृत महोत्सव के रूप में भारत सरकार द्वारा मनाया जा रहा है और इसमें विभिन्न कार्यक्रम आयोजित किए जा रहे हैं, जैसे कि हर घर तिरंगा कार्यक्रम, जो कि दिनांक तेरह से पंद्रह अगस्त तक हर घर में तिरंगा लहराने का हमारा प्रयास रहेगा। और इसके अतिरिक्त वृक्षारोपण कार्यक्रम भी हमारे द्वारा किया जा रहा है दूर दूर बॉर्डर के गाँव में।
तो सर, जो बॉर्डर के क्षेत्रवासी है उनके लिए तिरंगा आप निःशुल्क वितरण करा रहे हो?
जी हाँ, हमारे बॉर्डर में जो गांव हैं, जितने भी घर हैं, हमने उनका हिसाब किताब लिया है। लगभग तीन हज़ार सात सौ घर हमारे बॉर्डर में हैं। तो हम कोशिश कर रहे हैं कि हर घर में दिनांक तेरह से पंद्रह को तिरंगा लहराए। इसमें गांव वालों को हम रैलियों के माध्यम से प्रेरित कर रहे हैं और अपनी तरफ से भी हम कोशिश करेंगे कि हर घर में हम झंडा लहरा सकें। तो जो सक्षम नहीं है उनको अपनी तरफ से भी हम।
सर, जो युवा हैं सर, युवाओं के लिए जो नशे की तरफ अग्रसित हो रहे हैं या जो युवा एकदम से मोटिवेट नहीं हो पा रहे हैं, उनके लिए कुछ खास प्लानिंग सर?
जो नशे का कारोबार हमारे सुदूरवर्ती गांव तक पहुंच गया है, जो कि पहले ऐसा नहीं था। तो हम भी युवाओं को नशे से दूर रहने के लिए प्रेरित करते हैं। विभिन्न प्रकार के हम कार्यक्रम आयोजित करते हैं, जैसे कि नशा मुक्ति अभियान और रैलियां भी नशे से दूर रहने के लिए हम करते हैं। गाँव वालों को और ख़ासकर युवाओं के बीच में हम खेलकूद के कार्यक्रम आयोजित करते हैं ताकि वे नशे से दूर रहें।
जी सर, और समस्त देशवासियों के लिए keep and short and simple तरीके से सर क्या संदेश देना चाहते हो?
समस्त देशवासियों के लिए यही संदेश देते हैं।
या लोकल के क्षेत्रवासी जो हमारे।
जी, यही संदेश है अपनी तरफ से कि हम सब भारतवासी सब सबसे पहले हैं। हमारे मन में होना चाहिए कि हम सब भारतवासी हैं। हर घर में तिरंगा लहराएं, नशे से दूर रहें, वृक्षारोपण करें और भारत सरकार के जितने भी कार्यक्रम हैं उसमें अपना अपेक्षित सहयोग करें, यही मेरा संदेश है।
और सर जो बॉर्डर के जो बॉर्डर से लगे हुए जो क्षेत्र हैं, जो गरीब तबके के लोग हैं, अति दूरस्थ क्षेत्र हैं, दुर्गम क्षेत्र हैं, तो उसमें सर आप बहुत सारा सहयोग कर रहे हैं, जैसे किसी की वृद्धा पेंशन लगा रहे हैं या कोई कुछ पुरस्कृत कर रहे हैं या जो खेल से संबंधित किटें हैं वो आप वितरण कर रहे हैं सर, इसके लिए।
जी, हम बॉर्डर गार्डिंग के अलावा अपने सामाजिक दायित्व का पालन भी करते हैं, जिसमें हमारे द्वारा विभिन्न कार्यक्रम कराए जाते हैं। जैसे कि हम मेडिकल सिविक एक्शन कार्यक्रम करते हैं, गांव-गांव में दवाइयाँ बांटते हैं, क्योंकि वो काफ़ी रिमोट गांव है हमारे बॉर्डर में। इसके अलावा पशुओं की दवाइयाँ बांटते हैं, ग्रामीणों को रोज़गार देने के लिए हम वोकेशनल ट्रेनिंग भी कराते हैं और जहां लाइट नहीं है वहां सोलर लाइट का वितरण भी हम लोगों ने किया है और युवाओं को भर्ती की ट्रेनिंग भी हमने पिछले बार दी है और इस तरह से हम कई सामाजिक कार्यक्रम समय-समय पर आयोजित करते रहते हैं।
विगत शुरू से ही ये जो प्रक्रिया है वितरण का या युवाओं को बढ़ावा देना या खेल से रिलेटेड कोई उनको किट देना, शुरू से ही था या आजकल ही हो रहा है इस चीज़ में?
नहीं, ये शुरू से ही है।
अच्छा।
हमारा अपना जो मेन टास्क है बॉर्डर गार्डिंग, इसके अतिरिक्त हम अपने ये कार्यक्रम भी गांव में करते रहते हैं, क्योंकि जहाँ तक ये मशीनरी पहुँच नहीं पाती है, बहुत ही रिमोट गांव है हमारे बॉर्डर में, लेकिन एसएसबी वहाँ तक पहुँचती है, क्योंकि हमारी पहुँच उन लोग लोगों तक है, इसलिए हम कोशिश करते हैं कि अपनी तरफ से उन गाँवों को कुछ ना कुछ मदद कर सकें। कि हर एक भारतवासी इस कार्य में सहयोग करें ताकि हम 20 करोड़ घरों में इस बार 13 से 15 अगस्त तक हर घर झंडा लहरा सकें। धन्यवाद।
जी, थैंक यू सर, बहुत बहुत धन्यवाद। ये थे हमारे साथ प्रमोद देवरानी जी, पंचम वाहिनी चंपावत। कैमरामैन त्रिलोक जोशी के साथ मैं जीवन बिष्ट, चंपावत।